नमस्कार दोस्तों, Kamal Creations में आपका स्वागत है।
दोस्तों, आज हम ये जुड़े वाली टोपी लेकर आए हैं। ये टोपी बनानी भी आसान है और ये पहनने पर भी बहुत ही अच्छी लगती है। इसमें अलग से जूड़े को निकाल कर बनाया गया है।
सब्सक्राइब करें Kamal Creation चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
ये देखिए दोस्तों, इसके लिए मैंने 92 यानी कि बानवे फंदे रखे हैं।
ये देखिए, ये जैसे दिखाई दे रहा है ऐसे सीधा उल्टा बुनते हुए हम इसे पाँच इंच तक बुनेंगे। इसकी लंबाई साढ़े नौ इंच तक होगी। ये देखिए, ये ऐसे बुनते हुए हम इसे पाँच इंच तक बुन लेंगे।
ये हमारे 92 फंदे हैं। अब हम इन फंदों को घटाकर बंद करेंगे।
ये देखिए, जैसे इस टोपी में इन फंदों को घटाकर बंद किया है, ऐसे ही हम फंदों को घटाकर बंद करते हुए जाएंगे।
ये देखिए दोस्तों, 92 में से हम चार को माइनस करेंगे और ये 88 रह गए हैं। अब इन 88 फंदों को हम चार के साथ डिवाइड करेंगे और ये ऐसे 22 फंदे हो गए हैं। अब इन 22 फंदों के हिसाब से हम इसको घटाते हुए जाएंगे।
अब यहाँ पर जो हमारे 22 फंदे हैं उनको हम आधा यहाँ पर यानी कि 11 फंदे पहले और 11 फंदों को ही हम बाद में रखेंगे, फिर हम इनको घटाते हुए जाएंगे।
ये देखिए, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये ऐसे हमने दस फंदों को बुन लिया है। अब इसके बाद जो ग्यारहवां फंदा होगा, अब इस ग्यारहवें फंदे को हम अगले दो फंदों के साथ मिलाकर घटा देंगे। ये यहाँ पर हम ये पहले फंदे को ऐसे उतारेंगे और इसके बाद ये जो सेंटर से अगले वाला फंदा है, इस फंदे को भी हम सिलाई पर लेंगे और सेंटर वाले फंदे को धीरे से दूसरी सिलाई पर उतार लेंगे। और अब हम इन तीनों फंदों को दूसरी सिलाई पर लेकर इन तीनों फंदों का तीन का एक बना देंगे, जिससे कि ये हमारे दो फंदे घट जाएंगे और ऐसे ये एक फंदा रह गया है। अब यहाँ पर हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस फंदों को बुनेंगे।
ये देखिए, ये यहाँ पर हमने 20 फंदों को बुना है क्योंकि एक फंदा यहाँ पर घट गया है और एक फंदे को हम यहाँ पर आगे घटाएंगे।
ये हम एक फंदे को सिलाई पर उतारकर सेंटर वाले फंदे से अगले फंदे को सिलाई पर लेंगे और सेंटर वाले फंदे को धीरे से सिलाई से उतारकर दूसरी सिलाई पर ले लेंगे, जिससे सेंटर वाला फंदा लास्ट में हो जाएगा। ऐसे तीन फंदों का एक करके घटा देंगे। ऐसे ये तीन फंदों का एक फंदा रह गया है। अब इसके बाद फिर से हम 20 फंदों को उल्टा बुनते हुए जाएंगे। 20 फंदे उल्टा बुनने के बाद फिर हम इन तीन फंदों को तीन का एक करेंगे। ये देखिए, जैसे हमने पहले दो बार फंदों को घटाकर तीन का एक किया है, वैसे ही हम ये तीसरी बार तीन फंदों का एक करेंगे।
तीन का एक करने के बाद जैसे हमने पहले यहाँ पर 20 फंदे उल्टे बुने थे, वैसे ही यहाँ पर भी हम 20 फंदों को उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने 20 फंदे उल्टे बुन लिए हैं और साथ में तीन फंदों का एक कर लिया है। अब यहाँ पर 10 फंदे रह गए हैं, जैसे पीछे 10 फंदे रह गए थे और 10 और 10 दोनों को मिलाकर 20 फंदे हो गए हैं। जैसे कि सेंटर में 20 फंदे हम बुनते हुए जा रहे थे, ऐसे ये सभी और बराबर बराबर 20-20 फंदे हो गए हैं।
ये देखिए, ये चार बार हमने तीन फंदों का एक किया है। अब इसके बाद ये दस फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। अब इसके बाद उल्टी सिलाई को हम उल्टा ही बुनते हुए जाएंगे। इसमें हम कोई भी फंदे को नहीं घटाएंगे। ये हम फिर से फ्रंट साइड में आ गए हैं। अब हम यहाँ पर ये देखिए, ये सेंटर वाले फंदे से पहले वाले फंदे को घटाएंगे और इसलिए अब ये हमारे नौ फंदे ही हम उल्टा बुनते हुए जाएंगे। ये ऐसे हमने नौ फंदों को बुन लिया है।
अब इसके बाद जैसे हमने पहली सिलाई में तीन फंदों का एक किया था, वैसे ही हम इस सिलाई में भी तीन फंदों का एक करेंगे। ये हम जिस जगह पर हम पहले फंदों को तीन का एक कर रहे हैं, उसी फंदे पर हम इन सभी फंदों को तीन का एक करते हुए जाएंगे। ये हमने तीन का एक कर लिया है। ये देखिए, ये ऐसे बीच में चैन बन गई है। अब इसके बाद यहाँ पर हम 18 फंदों को उल्टा बुनेंगे।
ये 20 फंदे अब घटकर 18 हो जाएंगे और हर सीधी सिलाई में चार बार तीन फंदों का एक करते हुए घटाते हुए जाएंगे। ये ऐसे लास्ट में हमारे चार फंदे रह गए हैं। एक फंदे को सीधा बुनकर उसे दूसरी सिलाई पर उतारकर बाकी के फंदों को उसके ऊपर से निकालकर बंद कर देंगे। अब इस एक फंदे में से धागे को निकालकर गांठ लगाकर बंद कर देंगे और यहाँ पर धागे को काट देंगे। ये देखिए, ये ऐसा बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे यहाँ से सिल देंगे। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जो हमने फंदों को बंद किया है वहाँ तक के फंदों को हम सिल देंगे। ये देखिए, ये हमने यहाँ तक फंदों को सिल लिया है। अब हम ये जूड़े वाली जगह को बनाएंगे। इसके लिए ये देखिए, ये यहाँ से हम फंदों को उठाएंगे। ये हम एक और तीस फंदों को उठाएंगे और दूसरी ओर भी तीस फंदों को उठाएंगे। ये देखिए, ये ऐसे क्रोशिए के साथ हम इन फंदों को उठाते हुए जाएंगे।
सब्सक्राइब करें Kamal Creations चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
ये देखिए, अब इन फंदों को हम सिलाई पर उतार लेंगे।
ये ऐसे हमने एक ओर से तीस फंदों को उठा लिया है। ये देखिए, ये हमारे तीस फंदे हैं। अब ऐसे ही हम इस दूसरी तरफ भी तीस फंदों को उठाएंगे। ये हमारे टोटल साठ फंदे हो गए हैं। अब ये देखिए दोस्तों, ये ऐसे हमने उल्टा उल्टा बुनते हुए दोनों तरफ जाना है। ये देखिए दोस्तों, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस सिलाइयों को हमने उल्टा उल्टा बुन लिया है। इसके बाद हम एक फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब दो फंदों का हम एक कर देंगे। ये ऐसे हम फंदों को घटाते हुए जाएंगे। ये एक दो फंदों को उल्टा बुनेंगे। अब फिर दो फंदों का एक कर देंगे। फिर एक दो फंदों को उल्टा बुनेंगे। फिर दो फंदों को दो का एक करेंगे। ऐसे ही हम सारी सिलाई को बुनते हुए जाएंगे। अब इसके बाद बैक साइड की सिलाई को हम उल्टा ही बुनते हुए जाएंगे। यहाँ पर हम कोई भी फंदे को नहीं घटाएंगे। अब ये फ्रंट साइड है, इसमें फिर हम एक फंदे को उल्टा बुनने के बाद दो फंदों को दो का एक करेंगे। फिर एक फंदे को उल्टा बुना, दो फंदों का दो का एक किया। ये हमारी फ्रंट साइड की बारहवीं सिलाई है। इसमें हम एक फंदे को उल्टा बुनकर दो फंदों का एक करते हुए जा रहे हैं। ऐसे ही ये सारी सिलाई बुनते हुए जाएंगे। अब अगली सिलाई में एक फंदे को उल्टा बुनने के बाद दो फंदों का एक कर देंगे। एक फंदे को उल्टा बुनकर
दो फंदों का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदों का एक किया। ऐसे ही बुनते हुए हम अपनी तेरहवीं सिलाई को पूरा करेंगे। ये हमारी चौदहवीं सिलाई है। इसमें हम एक फंदे को उल्टा बुनने के बाद दो फंदों का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदों को एक करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, दो फंदों को एक करेंगे। ये ऐसे ही इस सिलाई में भी फंदों को घटाते हुए जाएंगे। ये ऐसे हमारी चौदहवीं सिलाई पूरी हो गई है। अब ये हमारी पंद्रहवीं सिलाई है। दो फंदों का एक किया, फिर दो फंदों का एक किया। ऐसे इस सिलाई में हम दो फंदों का एक करते हुए जाएंगे। इसमें हम सिंगल फंदा नहीं बुन रहे हैं। दोस्तों, अब लास्ट में जो हमारे फंदे रह गए हैं, इन फंदों को हम एक फंदे को उल्टा बुनकर इस फंदे के ऊपर से हम इन फंदों को उतारते हुए जाएंगे, जिससे कि ये सारे फंदे बंद हो जाएंगे। ये ऐसे हमने सभी फंदों को बंद कर लिया है। अब इस सिंगल फंदे को एक और बार बुनकर यहाँ पर इस धागे को काट देंगे। ये यहाँ पर अब हम इसको सिलाई कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, ये ऐसे हमारी टोपी बनकर तैयार हो गई है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि हम आपको और भी अच्छे-अच्छे डिज़ाइंस दिखा सकें। Thank you.